हमको कहीं से नहीं लगता है कि ये रियली पूछताछ हो रहा है। ये तो मुझे लगता है खाना पूर्ति हो रहा है, इनसे पूछ लिए, उनसे पूछ लिए, पूछ के आप कर क्या रहे हैं, किस बेसिस पे पूछा जा रहा है।
सुशांत सिंह राजपूत आत्महत्या मामले में आज मुंबई पुलिस धर्मा प्रोडक्शंस के सीईओ अपूर्व मेहता से पूछताछ कर रही है। सुशांत के भाई और बीजेपी विधायक नीरज कुमार सिंह बबलू इस वक्त हमारे साथ हैं। नीरज जी, पिछले दिनों हमने देखा बड़े बड़े फिल्मी हस्तियों से पूछताछ हुई है, चाहे वो संजय लीला भंसाली हो, आदित्य चोपड़ा हो, शेखर कपूर हो या फिर MaheshBhatt. लेकिन आज जो है, आज धर्मा प्रोडक्शन जो कि करण जौहर की कंपनी है, उनके सीईओ से पूछताछ होने वाली है इस मामले में।
देखिए, इसमें हम ये समझते हैं कि अगर करण जौहर का कहीं न कहीं से नाम आ रहा है या कहीं से कहीं उंगली उठ रहा है तो सीईओ से पूछने का तो कोई मतलब नहीं है। जब पूछना है, इतने लोगों से पूछा गया, संजय लीला भंसाली से पूछा गया, तो डायरेक्ट करण जौहर से पूछना चाहिए और करण जौहर को बुला के पूछे कि भाई क्या सच्चाई है, अगर क्या जानते हैं, क्या उससे बात निकलती है। तो एक्चुअली पुलिस को इसमें हम समझते हैं कि अच्छे तरीके से जांच करनी चाहिए महाराष्ट्र पुलिस को, क्योंकि काफ़ी देर हो रहा है और खाना पूर्ति हो रहा है। इससे पूछ लिए, उससे पूछ लिए, तो पूछने के बाद क्या निकल रहा है उस पर काम करना चाहिए। अभी तक कोई गिरफ्तारी भी नहीं हुई है, तो उस पर पुलिस को सही ढंग से हम समझते हैं पूछताछ करनी चाहिए और करण जौहर को डायरेक्ट पूछना चाहिए बुला करके।
अभी जिस तरीके की पूछताछ चल रही है, आपको क्या लगता है उससे परिवार संतुष्ट है क्या?
देखिए, हमको कहीं से नहीं लगता है कि ये रियली पूछताछ हो रहा है। ये तो मुझे लगता है खाना पूर्ति हो रहा है, इनसे पूछ लिए, उनसे पूछ लिए, पूछ के आप कर क्या रहे हैं, किस बेसिस पे पूछा जा रहा है। कुछ न कुछ क्लू मिल रहा होगा तब तो पूछा जा रहा है। आप किसी को आरोपित करके ही पूछ रहे हैं ना, तो पूछ रहे हैं तो निकल क्या रहा उससे, ये तो कुछ सामने आ नहीं रहा। इतने लोगों से पूछा गया, कहीं से कुछ सामने नहीं आ रहा है, तो किस तरह का जांच चल रहा है। थोड़ा सा हम लोगों को डाउट हो रहा है और फिर आगे के दिनों में हम लोग इस पर विचार जरूर करेंगे कि आगे क्या करना चाहिए।
अभी आपने बताया कि आप इंतजार कर रहे हैं कि मुंबई पुलिस आखिरकार जब निष्कर्ष क्या निकालती है इस पूरे जांच की, संतुष्ट नहीं होंगे तो क्या सीबीआई जांच आप लोग के लिए एक विकल्प है?
बिल्कुल विकल्प खुला हुआ है। महाराष्ट्र पुलिस का हम लोग जांच देख लेते हैं, कार्रवाई देख लेते हैं क्या उन्होंने किया, और उसके बाद अगर हम लोग संतुष्ट नहीं होंगे तो निश्चित रूप से आगे का कार्रवाई करेंगे। सीबीआई के लिए जाना पड़ेगा तो सीबीआई के लिए कोर्ट जाएंगे।
लेकिन फिलहाल अभी आप मुंबई पुलिस की जांच से संतुष्ट नहीं हैं?
बिल्कुल वेट कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। बीच में जाना उचित भी नहीं है, कोर्ट भी बंद है, मुझे लगता है कोरोना भी है, तो थोड़ा सा हमको मौका भी है वेट करने का, जांच करने का। मुंबई पुलिस भी नहीं कहेगी कि हमको मौका नहीं दिया आपने जांच करने का, डायरेक्ट सीबीआई की मांग कर रहे हैं, तो हम लोग वेट कर रहे हैं, थोड़ा और समय निकल जाए फिर हम लोग सीबीआई में जाएंगे।
अब तक की जांच से आप क्या संतुष्ट हैं जो मुंबई पुलिस पूछताछ कर रही है?
कुछ नहीं, कोई संतुष्ट नहीं, कुछ पता नहीं चल रहा है कि क्या जांच कर रहे हैं। हम लोग तभी ये देख रहे हैं, इनको बुलाया गया, उनको बुलाया गया, तमाम लोगों को बुलाया जा रहा है, बुलाने के बाद निकल क्या रहा है, क्या बातें सामने आ रही है, ये तो कुछ समझ में नहीं आ रहा अभी तक।
चलिए, तो जाहिर सी बात है जो परिवार है सुशांत सिंह राजपूत का वो बिल्कुल संतुष्ट नहीं है अब तक की जो मुंबई पुलिस की जांच चल रही है उसे केवल औपचारिकता मान रही है और उनका कहना है कि इंतज़ार वो करेंगे मुंबई पुलिस आखिर किस निष्कर्ष पर निकलती है और उसके बाद ही जब है परिवार सीबीआई जांच की मांग करेगा और सीबीआई जांच करवाने के लिए जो है वो कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटाएगा। धीरज सिंह के साथ रोहित सिंह, सहरसा।